फ्रेंज नवरात्री एक ऐसी स्टेज है एक ऐसा ट्रांजिशन टाइम है जो तो असी चेंज ओफ सीजन नो महसूस करते हैं ठंडी हवा सानो अच्छी लगती है तो एक ऐसा टाइम है जो तो तुसी नवरात्री दे फास पारे सोचते हो लेकिन कुछ ऐसी हैं मिस्टेक्स है कियां जिडियां असी नवरात्री दे फास से दौरान करते हैं जिनननों असी अवाइट करना है ताकि साटी बॉडी हेल्दी रह सके और आम वाला जिड़ा समेदा बदलाव है उन्हों साटी बॉडी इम्यून होके उन्हों चेल सके मैं डाइटेशन पर लवी जसल तो उन्हों सुझान वालियां कुछ ऐसे टिप्स पारे जिड़े की इननन नवरात्री दे विच्ट उसी अपना सकते हो और अपने आपनों आम वाले चेंज आफ वेदर ल नेरा लड़ूस वेरियस टाइबस आफ नमकीन अवेलेबल जेडियां भी चीजां पैकेट वालियां होंदे हैं तुसी प्लीज उन्हों वाइट करो उन्हों दे विच ना सिर्फ अन्हेल्धी फैट्स होंदे हैं लेकिन वदे विच नमक होंदा है तुसी कहोगे कि सेंधा नमक इस्तेमाल होंदा है लेकिन मैं दसना चामांगी कि नमक is always नमक जी उदे विच सोडियम कंटेंट थोड़ा कट है लेकिन जी जादा क्वांटिटी दे विच उन्हों खाया जाए तो उन्हों ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है जादा कैलोरी लेंदे नाल तो अड़ा करनवास्ते, you need more water, water तो अन्हों चाहिदा है अपने metabolism नो fast करनवास्ते, so three to four liters of water is very important, now Navratri दे में जी बहुत important और खुशी वाला aspect होंदा है नवरात्री दा खाना, और मैं तन्हों ये सुझाव देना चामांगी, जे तुसी कुट्टू दी रोटी खाना चांदे हो, राइस स्मागते खाना चांदे हो, साबुदाना खाना चांदे हो, सील खाना चांदे हो, तर तुसी उन्हों first half of the day is low, because these are also carbs, जदो तुसी दिन दे second half ते विच जदो तुसी काब्स लेंदे हो, वो त्वाडे weight loss ते विच रोड़ा हो सतने है, so जदो भी तुसी कुई खाना खाना है, और वैसे भी spiritual reasons वास्ते भी, तुसी उन्हों sunset तो पहला खाऊता कि, जदो तुसी एन्या heavy meals लेंदे हो, तो आड़ी body नो थोड़ा time मिल जाना है, उन्हों assimilate करना विच, because जदो तुसी शाम नो खाना खाऊगे, उस तो बाद जादा workout नहीं होंदा, and you sleep, so तो आड़ी weight loss ती बजाए तो आड़ी weight gain हो सकता है, इस तो लावा बहुत ज़रूरी है कि तुसी हर खाने दी nutritional composition दे बारे जरूर सोचो, तुसी walk जे कर रहे हो, तो तुसी walk करो, जे तुसी walk नहीं कर रहे हो, तो तुसी walk start करो, जे तुसी work out कर रहे हो, that is very important, तुसी पनीर खा सकते हो, ता तुसी अनु लगदा है कि असी अपना fast निभा रहे हैं, असी कुछ खाने रहें, लेकिन जेडे भी grains and cereals असी तुरान खानें, they are high in calories, so तुसी हर चीज दी calorie content बारे सोचो, और उस तो बाद अपना जे रावरत है, उनों तुसी ओदे भी चेडिया में चीजा include करने हैं, उन तुसी करो, this is dietitian Pallavi Jasal, wishing you very happy Navratras and till we meet again, stay blessed and live life more.